Good morning all of you. आज हम पत्तियों के कुछ पार्ट्स पढ़ेंगे, ठीक है, जो Lamina पाए जाते हैं। पत्ती के Lamina पार्ट को अध्ययन करेंगे, ठीक है, किसका? Lamina पार्ट का अध्ययन करेंगे। जैसे कि देख लेते हैं, इसमें कुछ पार्ट आप देख रहे होंगे, ठीक है। तो पर्ण फलक के किनारे, ठीक है, तो मार्जिन्स ऑफ Lamina, तो पत्ती के पर्ण फलक के किनारे कई प्रकार के होते हैं। मतलब उनके जो पत्ती के जो पर्ण फलक के किनारे कई प्रकार के होते हैं, जिनके आधार पर पत्तियों को पहचाना जा सकता है। मतलब उनके Lamina के आधार पर पत्तियों को कैसे पहचानते हैं, तो आज हम उस पर बात करेंगे, ठीक है। तो पर्ण फलक के तट किनारे निम्न प्रकार के होते हैं। मतलब जो पर्ण फलक पाए जाते हैं उनके जो मतलब कि Lamina टाइप के पत्तियां पाई जाती किस तरह से होती है, तो आज हम उसके बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले हम बात कर लेते हैं इंटायर की। क्या है इंटायर, जिसे बोलते हैं अछिन्न। क्या बोलते हैं? अछिन्न के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार की पत्तियों के बारे में हम आज अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो पत्ती के किनारे कटे फटे नहीं होते तथा चिकने एवं सीधे होते हैं। क्या होते हैं? जब पत्ती क्या होती है, एंटायर टाइप की, इंटायर मतलब ये कह सकते हो इंटायर टाइप की जो पत्तियां होती हैं वो कैसे होती हैं, उनके बारे में हम आज बात कर रहे हैं। तो इसमें क्या होती हैं, तो इसमें कटे फटे नहीं होते हैं और चिकने और सीधे होते हैं। इनकी पत्तियां कैसी होती है, चिकने और सीधे होती है। तो ये क्या होता है, आम में पाया जाता है। किस में पाया जाता है? आम में, जिसे बोलते हैं मैंगीफेरा इंडिका। मतलब मैंगीफेरा इंडिका उसका वैज्ञानिक नाम है। तो मैंगो में क्या होता है, ये पाया जाता है। और इसके बाद क्या है, कटहल में पाया जाता है। किस में? कटहल में और बरगद में, यानी इन कटहल बरगद आदि में क्या होते हैं, इंटायर टाइप की जो पत्तियां होती हैं पाई जाती है, चिकनी होती है, ठीक है, और सीधी होती है, ठीक है। तो चलिए अगला देख लेते हैं, तरंगित। क्या है? अंडुलेट। क्या है? अंडुलेट, या कह सकते हैं अंडुलेट या फिर वाबी। वाबी क्या है? वह भी जो टाइप की होती है तरंगित। तो पत्ती के किनारे लहरदार होते हैं। क्या होते हैं? जो पत्ती के किनारे होते हैं इस तरह से लहरदार पाए जाते हैं। तो ये लहरदार जो पत्तियां पाई जाती है, अगर हम देखते हैं तो आपने देखा होगा अशोक के पेड़ में, किसमें? अशोक के पेड़ में पत्तियां लहरीलेदार की पाई जाती है। तो ये किसमें पाई जाती है? अशोक, जिसे बोलते हैं सराका। क्या बोलते हैं? सराका, यानी अशोक में, अशोक के पेड़ में ऐसी पत्तियां तरंगित टाइप की पाई जाती है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, इसका का क्या है, क्रकची, क्या है? क्रकची, जिसे पत्ती के किनारे आ, आरी के दांतों के समान होते हैं। क्या होते हैं? क्रकची या फिर सिरेट, सिरेट बोलते हैं। क्या है? सिरेट टाइप की जो पत्तियां होती है ये शिखर की ओर झुके रहते हैं। क्या होते हैं? शिखर की ओर झुके रहते हैं। उदाहरण के लिए जैसे गुड़हल, क्या होता है? हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस। तो इसी तरह नीम का क्या होता है? नीम में, गुलाब में आदि में क्या होते हैं? सिरेट टाइप की पत्तियां मतलब पाई जाती है, ठीक है। तो Lamina कैसा पाया जाता है? जो Lamina पाया जाता है सिरेट टाइप का पाया जाता है। किसमें? गुलाब में, गुड़हल में, नीम में, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला है, अगला देखेंगे डिनेट, क्या है? डेंटेट, क्या है? स्वदंती, डेंटेट। डेंटेट कैसे होते हैं? किनारे दांत के समान सीधे बाहर निकले रहते हैं और ये पत्ती के किनारे के साथ समकोण बनाते हैं। क्या है? ये पत्ती के किनारे के साथ समकोण बनाते हैं। उदाहरण के लिए कुमुदनी, क्या है? कुमुदनी या तरबूज यानी सिट्रुलस वल्गैरिस, क्या होता है? सिट्रुलस वल्गैरिस तरबूज, ठीक है। और निम्फिया में पाए जाते हैं डेंटेट टाइप की पत्तियां, ठीक है, Lamina, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं, ये आपने देखा पत्तियों को, इस तरह से पत्तियां पाई जाती हैं। आपने देखा है मैं आम और कटहल में तो इस तरह की जो पत्तियां पाई जाती हैं तो ये क्या होते हैं? अच्छिन टाइप के, एंटायर टाइप की और तरंगित टाइप की पाई क्रॉकची, ये क्रॉकची पत्तियां हैं। जिन पत्तियों में इस तरह से बने होते हैं उन पत्तियों को हम क्या बोलते हैं? इस तरह से जो पत्तियां पाई जाती हैं उनको क्रॉकची के नाम से जानते हैं। जैसे ये पत्ती है, ठीक है, तो क्रॉकची यानी सिरेट टाइप की पाई जाती है। और डेंटेट टाइप की देख रहे हैं, ये डेंटेट टाइप की पत्तियां हैं, जैसे इस तरह से डेंटेट टाइप की पाई जाती है, ठीक है। तो ये डेंटेट टाइप की पत्तियां आपने देखा होगा कि इस तरह से, ये इस तरह से पत्तियां पाई जाती है, तो ये डेंटेट टाइप की होती है, ठीक है। तो इसी तरह क्या है, कुंठदंती या क्रेनेट, ये क्रेनेट कुंठदंती होती है, ठीक है। और एक होती है सूलमय स्पाइनी, ये स्पाइनी टाइप की होती है, ठीक है, स्पाइनी। और एक इसमें देख रहे होंगे स्पाइनी, ये कांटे की जैसी, ठीक है। और ये पाली युक्त होती हैं, तो पाली युक्त पत्तियां पाई जाती है। और रोमी पत्ती है, ये रोमी है और पाली युक्त है, ठीक है। तो इस तरह से पत्तियां विभिन्न प्रकार के पाई जाती हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला, अगले में जैसे मान लिया जाए, देखते हैं तो स्पाइनी क्या होते हैं? स्पाइनी टाइप की जो पत्तियां होती है इसमें पत्ती के किनारे कांटों के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। जैसे उदाहरण के लिए पीली कटीली, ठीक है, पीली, पीली कटेली जिसे नाम है अर्जीमोन मैक्सिकाना, ठीक है, अर्जीमोन मैक्सिकाना पीली कटीली, ठीक है, कटेली। और इसमें क्या आता है, लोब्ड टाइप के पाली युक्त पत्ती के किनारे अनेक छोटी छोटी पालियों में विभक्त हो जाते हैं। उदाहरण के लिए बैगन, क्या बोलते हैं, सोलेनम मेलानोंजिया, ठीक है, रेफेनस मूली में, ठीक है। तो ये लोब्ड टाइप की पत्तियाँ पाई जाती है, ठीक है। तो रोमी सिलिएटेड पत्ती के किनारे अनेक छोटे छोटे रोम पाए जाते हैं, उदाहरण के लिए क्लियोम, ठीक है, किसमें? क्लियोम में, ठीक है। अब हम बात करते हैं पर्णफलक के शीर्ष, अपेक्स ऑफ Lamina. तो अपेक्स ऑफ Lamina किस प्रकार का होता है? तो विभिन्न प्रकार के पौधों की पत्तियों पर्णफलकों के शीर्ष निम्न प्रकार के पाए जाते हैं। तो पहले एक्यूट टाइप की होती हैं, कैसी होती हैं? एक्यूट टाइप की। तो पर्णफलकों का शीर्ष संकीर्ण या फिर न्यून कोणीय तथा नुकीला होता है, जैसे आम, आम, गुड़हल आदि में क्या होती है? एक्यूट टाइप की पत्तियां, मतलब कि Lamina, अपेक्स ऑफ Lamina पाया जाता है। ये देखिए एक्यूट टाइप की ये होती है, एक्यूट टाइप की, ठीक है। और इसमें एक होता है एक्यूमिनेट, ये एक्यूमिनेट टाइप की है। और एप्ट्यूज, एप्ट्यूज टाइप की पत्तियाँ, कुठांग्र जिसे बोलते हैं। और म्यूक्रोनेट, ये म्यूक्रोनेट पत्तियाँ होती है, ठीक है। और ये क्या होती हैं? कुस्पाइडेट, क्या है? कुस्पाइडेट और पतानी या टेंडिल टाइप की, ठीक है। और ये होती है टर्नेट टाइप की, टर्नेट टाइप की। और ये होती है रेट्यूस टाइप की पत्तियाँ, ठीक है। और इमर्जिनेट पत्ती, और ये इमर्जिनेट होती है, ठीक है। तो इस तरह से पत्तियाँ पाई जाती है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अगले इनके सारे टाइप्स के बारे में, ठीक है। तो चलिए इसमें देख लेते हैं पत्तियों की। तो एक्यूमिनेट लंबाग्र, ठीक है, लंबाग्र में जिसे कैसे हैं, तो पर्णफलक का शीर्ष एकदम लंबा एवं पतला व संकीर्ण होता है, जैसे पीपल में। किसमें पाया जाता है? पीक पीपल यानी फाइकस रिलीज रिलीगोसा, क्या रिलियोसा, सॉरी री रिलीजियोसा, रिलीजी रिलीजियोसा, ठीक है, पीपल में, ठीक है। तो इसका कुठांग्र ऑब्ट्यूज में पर्णफलक का शीर्ष चौड़ा एवं गोलाकार व कुंद होता है, उदाहरण के लिए बरगद में। और इसके क्या है? म्यूक्रोनेट, क्या है? म्यूक्रोनेट पत्ती शीर्ष चौड़ा होता है और मध्य भाग में नुकीला होता है, तो उदाहरण के लिए विंका में, किसमें? विंका में होता है। और इसी तरह से क्या होता है, नेक्स्ट में देख लेते हैं कंटकाकार, कंटकाकार कस्पिडेट, क्या है? कस्पिडेट टाइप की होती है। तो शीर्ष कठोर एवं कांटे की तरह हो, नुकीला होता है, उदाहरण के लिए खजूर में, किसमें? खजूर में, खजूर में पत्तियां देखे होंगे कि कांटे की टाइप की पाई जाती है, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं।
तो टेंड्रिल, टेंड्रिल टाइप की तो पर्णफलक का शीर्ष प्रतान में रूपांतरित हो जाता है, तो ये ग्लोरियोसा में पाया जाता है। किसमें? टेंड्रिल टाइप की पत्तियाँ किसमें पाई जाती है? ग्लोरियोसा में पाया जाता है। और इसी तरह क्या है, टोनिक ट्रुन ट्रनकेट, ट्रंकेट टाइप की किसमें पाई जाती है? पर्णफलक का शीर्ष कटा हुआ सा प्रतीत होता है पेरिस पॉलीफिला में। किसमें? पेरिस फिला फिला में। और इसी तरह क्या होती है, रेट्यूस टाइप की पत्तियाँ किसमें पाई जाती है? रेट्यूस, रेट्यूस इसमें पर्ण अग्रक गोलाकार होते हैं। क्या होते हैं इसमें? जो पर्णक पाए जाते हैं वो गोलाकार होते हैं और इसके जो मध्य यानी बीच का एक खांच होता है जो शीर्ष गर्तकी कहलाता है। क्या कहलाता है? शीर्ष गर्तकी कहलाता है या रेट्यूस कहलाता है। इसमें रेट्यूस टाइप की पत्ती Lamina किसमें पाई जाती है? पिस-, पिस्टिया में, यानी जलकुंभी जिसे बोलते हैं पिस्टिया। और खट्टी बूटी आगजैलिस, क्या है? आगजैलिस में पाया जाता है। तो चलिए अगला देख लेते हैं इमर्जिनेट, ठीक है, गर्ती। यह गर्तकी के समान होता है। इसकी खांच बाहर की ओर क्या है, पर्णफलक का दो भागों में विभक्त करती है, जिसे कुठाग्र या फिर शीर्ष पर गहरी गड्ढे नुमा संरचना पाई जाती है। तो इसे हम बोलते हैं गर्ती। क्या कहलाती है? गर्ती कहलाती है। जैसे बहु बहुनिया जिसे कचनार के नाम से जानते हैं, और एक होती है आगजोलिस, क्या है? आगजोलिस, खट्टी बूटी के नाम से जाना जाता है आगजैलिस, ठीक है, आगजैलिस टाइप की, ठीक है। तो इस तरह से पत्तियां पाई जाती हैं। तो चलिए देख लेते हैं अगली पत्ती के बारे में, ठीक है। तो ये पत्तियां हैं, आप देख लीजिए। तो ये सारी पत्तियां पाई जाती हैं। तो हम देखेंगे अगले टॉपिक्स की बात में। तो शेप्स ऑफ Lamina, ठीक है, शेप्स ऑफ Lamina, विभिन्न पौधों की पत्तियां आकृति एवं आकार में क्या होती हैं, भिन्न भिन्न टाइप की पाई जाती हैं। मतलब उनके जो आकार होता है बहुत अलग अलग प्रकार का होता है और विभिन्न प्रकार के होते हैं। आकृति के आधार पर पर्णफलक निम्न प्रकार के पाए जाते हैं। पहला है एसिकुलर। क्या होता है एसिकुलर? इसमें पत्ती का आकार सुई के समान पतला और नोकदार होता है, जैसे पाइनस में। किसमें पाया जाता है? पाइनस में। तो इस तरह से पत्तियां पाइनस में पाई जाती है। तो ये पाइनस की देख रहे हैं, ए नंबर की पत्तियां होती है, ठीक है। तो ये सारी पत्तियों को स्टडी आप करिए अच्छे से, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, एसिकुलर और लाइनर, लैंसुलेट, ओब्लॉन्ग, कैविटा, इस तरह से सारी पत्तियां पाई जा रही, ठीक है।
तो इस तरह से क्या होती है, पत्तियाँ पाई जाती हैं। तो इसमें रेखा का लाइनर, इसमें पत्ती लंबी पतली होती है। क्या होती है? पत्ती लंबी होती है। तो जैसे दूब घास में लीनियर टाइप की पत्ती किसमें पाई? घास में पाई जाती है और धान में पाई, और ओराइजा सटाइवा में, और गेहूँ में ट्रिटिकम एस्टिवम में, मतलब कि गेहूँ, धान, इन सभी में पत्तियाँ लीनियर टाइप की पाई जाती हैं। तो चलिए देख लेते हैं अगले टॉपिक्स में। तो इस तरह से सारी पत्तियों के बारे में हम आज स्टडी कर लेते हैं, ठीक है। तो भालाकार, भालाकार क्या है? लेंसोलेट होती है। तो लेंसोलेट यानी भालाकार पत्ती की पर्ण फलक बीच में मोटा तथा सिरों पर नुकीला होता है, या और इस तरह की पत्तियाँ कनेर में पाई जाती। भालाकार पत्तियाँ किसमें पाई जाती है? कनेर में पाई जाती है। जो कनेर नहीं होता है, कंडेल का फूल जिसे बोलते हो आप लोग, ठीक है। और इसमें बाम्बोसा बांस में पाई जाती है। तो इस तरह से पत्तियाँ भालाकार टाइप की पाई जाती है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं, चलिए अगला देख लेते हैं। अगले में आपका दिया गया है आयत रूप, क्या है? ऑब्लॉन्ग टाइप की, ठीक है। तो इसमें पत्ती लगभग आयत के समान होती है, इसका शीर्ष गोलाकार होता है। तो ये आयत की पत्तियाँ, जैसे आयत टाइप की पत्तियाँ इस तरह होती होंगी, ठीक है, ठीक है। तो ये इसमें मूसा पैराडिसिका, मैं ना मूसा पैराडिसिका में पाया जाता है, जिसे बोलते हैं आप केला में, किसमें? केला में पाया जाता है। तो इस तरह की पत्तियाँ मूसा पैराडिसिका में पाई जाती है, आयताकार की पत्तियाँ, ठीक है। तो चलिए अगला देख लेते हैं, अंडाकार ओवेट। इसमें पत्तियाँ अंडाकार होती है, परंतु सिरे की अपेक्षा आधार का भाग अधिक चौड़ा होता है। उदाहरण के लिए पीपल, पीपल में क्या है? अंडाकार ओवेट टाइप की पत्ती होती है। और बरगद में फाई, जैसे बरगद फाइकस बेंगालेंसिस, ठीक है, फाइकस बेंगालेंसिस और फाइकस रिलीजियोसा, क्या है? फाइकस रिलीजियोसा में ऐसी पत्तियां पाई जाती है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है अगली, तो हृदयाकार क्या होती है? हृदयाकार मतलब हृदयाकार पत्ती पर्णफलक हृदय की आकृति का होता है। इसमें पत्ती का आधार हृदय यानी हृदय के समान चौड़ा एवं खांच युक्त होता है। तो जैसे पाइपर बीटल, क्या होता है? पाइपर बीटल गिलोय और टीनोस्पोरा में पाया जाता है। क्या है? टीनोस्पोरा में पाया जाता है। और इसी तरह क्या है? बाणाकार, जैसे सैजिटेट, क्या है? बाणाकार यानी सैजिटेट, इसमें पत्ती का आकार यानी साइज यानी बाण के समान होता है। कैसा? बाण के समान यानी बाण के जैसा होता है। और नीचे की ओर पर्णफलक पर्णवृंत के दोनों ओर क्या होते हैं? नुकीले पालियां बनाती हैं। क्या बनाती है? नुकीले पालियां बनाती है। जैसे सेजिटेरिया, किसमें? सेजिटेरिया में पाया जाता है।
तो चलिए देख लेते हैं अगला। इसमें क्या होता है? कृताम, क्या है? हॉस्टेट, हॉस्टेट टाइप की पत्तियां या पर्णफलक बाणाकार होता है, परंतु पत्ती के नीचे की पालियां एक सिरे की ओर झुके रहते हैं। क्या तो एक सिरे की ओर झुके रहते हैं, जैसे करमुआ, जह बेहा जिसे कहते हैं, क्या बोलते हैं? बेहा। इपोमिया रेप्टेंस, क्या है? इपोमिया रेप्टेंस में पाया जाता है। तो इसमें देख लेते हैं वृक्काकार, ठीक है, रेनीफॉर्म। इसमें पर्णवृंत की ओर से पर्णफलक अंदर की ओर धंसा धंस जाता है या धंसा होता है, तो देखने में इनकी आकृति गुर्दे के समान दिखती है। उदाहरण के लिए ब्राह्मी बूटी, ठीक है, हाइड्रो हाइड्रोकॉटिल, क्या बोलते हैं? हाइड्रोकॉटिल, ठीक है, मालवा, मालवा में इस तरह के हृदयकार की पत्तियां पाई जाती हैं। तो चलिए इसमें पर्णफलक अर्धचंद्राकार होता है। उदाहरण के लिए एडिएंटम फर्न, क्या है? एडिएंटम फर्न में नौ चंद्राकार या लूनेट, लूनेट टाइप की पत्तियां और झुमलकता जिसे बोलते हैं पैसीफ्लोरा, किसमें पाया जाता है? पैसीफ्लोरा में पाया जाता है। तो चलिए अगला देख लेते हैं। इसमें क्या है? अधोमुख या अंडाकार ओबो ओबोवेट, ठीक है, इसमें पर्णफलक लट्टू या उल्टे अंडे के आकार का होता है। इसमें पत्ती आधार की अपेक्षा शीर्ष भाग चौड़ा होता है, तो जिसे कहते हैं कटहल। क्या है? कटहल। आर्टोकार्पस हेट्रोफिलोस, क्या है? हेट्रोफिलस, और बादाम में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? तो बादाम में क्या है? प्रूनस, बादाम को क्या नाम वैज्ञानिक? प्रूनस एमाइल एमाइगडे एमाइगडेलस, क्या है? एमाइगडेलस, ठीक है, प्रूनस एमाइडेलस, ठीक है। तो इस तरह से इसमें बादाम में पाई जाती है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अधोमुखी या हृदयाकार ऑफकोर्डेट, ठीक है, या हृदयकार का उल्टा होता है, अर्थात पत्ती के ऊपरी सिरा चौड़ा और खांच युक्त होता है, जैसे कचनार में, किसमें? और खट्टी बूटी अक्जैलिस में पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं स्पैचुलाकार, स्पैचुला मतलब कलछुल के आकार के जैसे पाए जाते हैं पत्तियां। तो इसमें पत्ती का ऊपरी भाग चौड़ा, गोल तथा आधार भाग पतला होता है। इनकी आकृति चम्मच के समान होती है। इस स्पैचुला मतलब कलछुल की टाइप की होती है। तो ऐसी पत्तियां ड्रोसेरा में पाई जाती है। क्या है? ड्रोसेरा एक कीटभक्षी पौधा होता है, ठीक है।
और फनाकार, फनाकार ये मतलब कि अगर ड्रोसेरा की बात करते हैं तो ड्रोसेरा एक तरह का मतलब कि कीचड़ में उगने वाला है और जहाँ पे नाइट्रोजन की कमी होती है वहाँ पे ये ड्रोसेरा उगता है और ये कीट भक्षी होते हैं। क्या होते हैं? मतलब कीटों को भक्षण करते हैं और कीटों को मारकर उससे नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं ड्रोसेरा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फनाकार, ठीक है। तो ये फनाकार में जैसे देख लेते हैं, फनाकार क्यूनेट टाइप की पत्तियों का आकार सर्प के फर्न समान होता है। पर्णफलक की चौड़ाई आधार से ऊपर की ओर क्रमशः बढ़ती है। उदाहरण के रूप जैसे पिस्टिया, पिस्टिया में फनाकार टाइप की पत्तियां पाई जाती है। तो अगला देख लेते हैं दीर्घ वृत्ताकार इलिप्टिकल। इसमें पत्ती की आकृति अंडाकार परंतु पत्ती की चौड़ाई लंबाई से कुछ कम होती है। उदाहरण के लिए अमरूद, पिस्टीडियम क्या है, गौनिया, ठीक है, पिस्टीडियम गौनिया में ऐसे पाए जाते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं चक्राकार राउंड। इसमें पर्णफलक गोलाकार होता है। उदाहरण के लिए नास्टिशियम और कमल नीलम्बो न्यूसीफेरा। तो चक्राकार पाई जाती हैं पत्तियां नीलम्बो न्यूसीफेरा और नास्टिशियम में, ठीक है। तो thank you class.